श्रोताओं नमस्कार, Girish Billore official podcast चैनल पर आपका हार्दिक अभिनंदन। आज का पॉडकास्ट वीरांगना रानी दुर्गावती पर केंद्रित है। चंदेलों की बेटी थी, गोंडवाने की रानी थी, चंडी थी रणचंडी थी, वह तो दुर्गावती भवानी थी। कविता का यह अंश वर्षों से सुनता आ रहा हूं, पर आपने नहीं सुना होगा। जबलपुर नगर के पास नर्रई नामक स्थान पर यह आवाज भी आज गूंजती प्रतीत होती है। मृत्यु तो सभी को आती है दीवान साहब, लेकिन इतिहास उन्हें ही याद रखता है जो स्वाभिमान के साथ जिए और मरे। ये अंतिम शब्द थे जो महारानी दुर्गावती ने अपने सेनापति एवं विशेष सलाहकार मंत्री दीवान आधार सिंह जी से कहे थे, जिनके नाम पर जबलपुर में एक उपनगर क्षेत्र भी आबाद है। आपने अब तक झांसी की रानी कविता पढ़ी होगी। सुभद्रा कुमारी चौहान जी द्वारा लिखी गई यह कविता पूरे देश को कंठस्थ है, परंतु वीरांगना दुर्गावती के लिए अब तक ऐसा कोई काव्य नहीं लिखा जा सका है जो जन जन तक वीरांगना की कहानी पहुंच सके। जबलपुर के रंगकर्मी श्री अरुण पांडे जी द्वारा वीरांगना दुर्गावती पर एक नाटक की प्रस्तुति की है। इसी तरह मोहन शशि जी ने वीरांगना पर एक लंबी कविता लिखी है। स्वर्गीय श्री अजीत वर्मा जी ने वीरांगना के बलिदान को अक्षुण्ण बनाने का अपने जीवन काल में प्रयास किया। हमारा विनम्र आग्रह है, वीरांगना के जीवन पर आवश्यक कंटेंट स्कूल स्तर से महाविद्यालय स्तर तक हिंदी तथा अंग्रेजी भाषाओं के पाठ्यक्रम में शामिल किए जाएं। आज अर्थात 24 जून 2024 के पॉडकास्ट में हम गोंडवाना साम्राज्य की महारानी दुर्गावती के बारे में जानकारी दे रहे हैं। यह पॉडकास्ट के लेखक हैं डॉक्टर आनंद सिंह राणा जी, जो कि श्री जानकी रमन महाविद्यालय में इतिहास के प्रोफेसर एवं प्रतिष्ठित इतिहासकार हैं। श्री राणा को हार्दिक आभार कि उन्होंने महारानी दुर्गावती के संबंध में नए सिरे से रिसर्च कर हमें विस्तृत जानकारी उपलब्ध कराई है। यह पॉडकास्ट इतिहास विषय के विद्यार्थियों एवं प्रतियोगी परीक्षाओं के प्रतिभागियों के लिए महत्वपूर्ण एवं उपयोगी है। भारत के हृदय स्थल में स्थित त्रिपुरी का महान कलचुरी राजवंश तेरहवीं शताब्दी के पूर्वार्ध में ही कमजोर हो गया था। अराजकता भी चरम पर थी, जिसके कारण आसपास के राजघराने इस क्षेत्र को अपने अधीन करने के लिए लिए लालायित हो रहे थे।
इस संक्रांति काल में एक वीर योद्धा जादोंराय, जिनका नाम यदुराय भी था, ने तिलवारा घाट निवासी एक ब्राह्मण सन्यासी पाठक के मार्गदर्शन में त्रिपुरी क्षेत्रांतर्गत गढ़ामंडला क्षेत्र में गोंडवाना राजवंश की नींव रखी। जिस तरह आचार्य चाणक्य ने चंद्रगुप्त मौर्य को नंद वंश के घमंडी और विलासी राजा महापद्मनंद को पराजित कर सत्ता का उत्तराधिकारी बनाया था, ठीक उसी तरह पाठक जी ने गोंडवाना राजवंश की नींव रखी। गोंडवाना वंश की 48वीं पीढ़ी के महानायक राजा संग्राम शाह, जिनको अमानदास भी कहा जाता है, ने गोंडवाना राज्य को विस्तार दिया था। यह सिलसिला उनकी पुत्रवधू वीरांगना रानी दुर्गावती के समय तक जारी रहा। विदेशी इतिहासकारों एवं भारत के पूर्वाग्रही एकतरफा सोच रखने वाले इतिहासकारों पांचवीं शताब्दी से पंद्रहवीं शताब्दी तक गोंडवाना राजवंश की कहानी भारतीय इतिहासकारों ने बहुत संक्षिप्त कर दी है। आज जबलपुर के लोग इस बात से अनभिज्ञ हैं कि रानी दुर्गावती का साम्राज्य लगभग इंग्लैंड के बराबर था तथा उनने 16 वर्षों तक राज्य किया। एकमात्र राज्य जहां टैक्स सोने के सिक्के एवं हाथियों के रूप में भी चुकाया जाता रहा है। आप इससे महाकौशल की आर्थिक समृद्धि का अनुमान लगा सकते हैं। महारानी दुर्गावती के शौर्य, पराक्रम, राजकीय प्रबंधन और देशभक्ति के सामने ऑस्ट्रिया की मारिया थेरेसा, रूस की कैथरीन द्वितीय और इंग्लैंड की एलिजाबेथ प्रथम कहीं नहीं लगती। युद्ध कौशल के मामले में वे जॉन आर्क के समकक्ष थीं। मध्यकालीन भारत का इतिहास लिखने वाले इतिहासकारों ने रानी दुर्गावती एवं गोंडवाना के इतिहास को अति सामान्य स्वरूप में लिखकर हमारी पीढ़ी के साथ कपट किया है। इसलिए अब फिर से नए शोध एवं वास्तविक इतिहास लेखन की आवश्यकता महसूस हो रही है, ताकि रानी दुर्गावती और गोंडवाना साम्राज्य तथा उनके इतिहास के साथ न्याय हो। साथ ही वर्तमान पीढ़ी और भावी पीढ़ी में गर्व और गौरव की अनुभूति हो तथा राष्ट्रवाद की भावना प्रबल हो। गोंडवाना साम्राज्य का चरमोत्कर्ष पंद्रहवीं शताब्दी के अंत में गोंड वंश के महान प्रतापी राजा संग्राम शाह के शासनकाल में प्रारंभ हुआ। संग्राम शाह का वास्तविक नाम अमानदास था, जिसकी पुष्टि दमोह के पास थर्रका ग्राम में प्राप्त एक शिलालेख से होती है। रामनगर प्रशस्ति में लिखा है कि प्रतापी अर्जुन सिंह का पुत्र संग्राम शाह था। जिस भांति विशाल कपास का ढेर एक छोटी सी चिंगारी से नष्ट हो जाता है, उसी भांति उसके शत्रु तेजहीन हो गए थे। मध्यकाल का सूर्य भी उसके प्रताप के सामने धूमिल सा दिखाई देता था, मानो सारी धरती को जीत लेने का निश्चय किया हो। महाराजा संग्राम सिंह बावन गढ़ों अर्थात किलों को, को जीत लिया था।
गोंडों में तो कहावत ही प्रचलित हो गई थी कि आमन बुध बावन में। गोंडवाना साम्राज्य का विस्तार भोपाल, नागपुर और बिलासपुर तक फैला हुआ था। साम्राज्य के गढ़ जबलपुर, सागर, दमोह, सिवनी, मंडला, नरसिंहपुर, छिंदवाड़ा, नागपुर, होशंगाबाद, हरदा, टिमरनी, भोपाल और बिलासपुर तक फैले हुए थे। समकालीन इतिहासकारों की माने तो इस साम्राज्य के अधीन सत्तर हजार गांव थे, जिनकी संख्या रानी दुर्गावती के शासन में अस्सी हजार तक हो गई थी। किलों की संख्या सत्तावन, परगनों की संख्या सत्तावन हो गई थी। कुछ इतिहासकारों ने इनको छप्पन सूबों के रूप में बताया है। अकबर का दरबारी लेखक अबुल फजल ने लिखा है कि गोंडवाना साम्राज्य का तेईस हजार गांव में प्रत्यक्ष प्रशासन था और शेष सामंतों के अधीन गांव थे। गोंडवाना या गढ़ मंडला विशाल एवं संपन्न राज्य था। इसके पूर्व में झारखंड, उत्तर में भथा या रीवा का राज्य, दक्षिण में दक्षिणी पठार और पश्चिम में होशंगाबाद, हरदा, टिमरनी, रायसेन तक फैला था। इसकी लंबाई पूर्व से पश्चिम 300 मील तथा चौड़ाई उत्तर से दक्षिण 160 मील थी। इन सीमाओं को महाराजा संग्राम सिंह की पुत्रवधू रानी दुर्गावती ने और बढ़ा लिया था। गोंडवाना साम्राज्य का क्षेत्रफल लगभग इंग्लैंड के क्षेत्रफल जितना हो गया था। विशिष्ट भौगोलिक परिस्थितियों एवं गोंडवाना राज्य के वीर राजाओं और उनकी सेवा के कारण दिल्ली के किसी भी राजा, सुल्तान, अन्य राजाओं ने गोंडवाना पर अपना कब्जा साबित नहीं किया। पुरातत्व एवं इतिहासविद राय बहादुर हीरालाल के जबलपुर गजेटियर, श्री रविशंकर शुक्ल अभिनंदन ग्रंथ, जगमोहन दास स्मृति ग्रंथ और जबलपुर कमिश्नरी द्वारा प्रकाशित जबलपुर अतीत दर्शन ग्रंथ में गढ़ों के बारे में विस्तृत पाठ सामग्री उपलब्ध है।